गुड इवनिंग स्टूडेंट्स आज के वीडियो में जैसे मैंने बताया था कि हम सिर्फ सॉल्यूशन करने वाले हैं आपके Exercise 4.1 और 4.2 के। तो आप अपने आंसर्स को यहाँ से चेक कर लेना कि आपने कैसे किया है और सही कैसे करना था। चैप्टर नंबर फोर है Vedic Mathematics, जिसमें हम आज करेंगे सब्ट्रैक्शन 4.1 एंड 4.2। इनके लिए Exercise 4.1 में हमें एका एका न्यून पूर्वेन मेथड से करना है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको याद हो तो एका न्यून क्या होता है, नीचे लगता है डॉट और एकाधिकन में ऊपर लगता है। जब डिजिट होती है, जब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं, ऊपर वाली डिजिट छोटी होती है, नीचे वाली डिजिट बड़ी होती है, तो हम नीचे वाले डिजिट का परम मित्र लेते हैं। अब आपको मैंने परम मित्र की प्रैक्टिस करवाई थी, फोर का परम मित्र कौन होता है, सिक्स होता है, ठीक है। ये जो सिक्स है ये हम ऐड कर देंगे इस ऊपर वाले नंबर में, ठीक है, यानी सिक्स प्लस टू, तो यहाँ क्या बन जाएगा एट, और जो एट आएगा वो कहाँ लिखा जाएगा, यहाँ एट। फिर नेक्स्ट जो डिजिट्स हैं उन डिजिट्स में फाइव के, सॉरी एट के नीचे एक अन्वेन का साइन लगेगा। ये जो एट के नीचे एक अन्वेन लगा है, इसका मतलब ये एट नहीं काउंट होगा, एट में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सेवन काउंट होगा, तो ये सेवन माना जाएगा। अब यहाँ सेवन में से फाइव माइनस करना ईजी होता है, तो सेवन माइनस फाइव कितना होता है, टू, तो इसका आंसर कितना आया, ट्वेंटी एट। सेकेंड क्वेश्चन क्या है, sixty six minus forty eight. इसके लिए आपको क्या बताऊँ मैं, इस ऊपर वाली डिजिट छोटी है नीचे वाली बड़ी है, तो हम क्या करेंगे, इस नीचे वाली डिजिट का यानी एट का हम क्या करेंगे, परम मित्र, एट का परम मित्र कौन है, टू। ये जो टू है इस टू में हम ऊपर वाला नंबर ऐड कर देंगे, प्लस सिक्स, क्या नंबर बन जाएगा, एट, और इस एट को कहाँ लिखा जाएगा, यहाँ लिखा जाएगा। अगर हमने सब्ट्रैक्शन करते टाइम एक परम मित्र वाला मेथड यूज़ किया था तो अगली डिजिट में ऊपर वाले डिजिट के नीचे क्या लग जाएगा, एक अन्वेन का साइन लग जाएगा। तो सिक्स, एक अन्वेन का मतलब जाएगा सिक्स माइनस वन, क्या बन जाएगा ये फाइव, यहाँ ये लगा फाइव, फाइव में से फोर सब्ट्रैक्ट होगा तो आंसर आएगा वन। मैंने शायद यहाँ इसको एकाधिकेन पढ़ दिया होगा, मुझे ध्यान नहीं, आप इसको एकान्वेन समझना, ये एट के नीचे डॉट का मतलब एकान्वेन होता है। थर्ड क्वेश्चन है seventy four minus sixty nine, ऊपर वाली डिजिट छोटी है नीचे वाली बड़ी है, नाइन का परम मित्र लेंगे। अब देखो थोड़ा फास्ट करेंगे हम, नाइन का परम मित्र क्या हो गया वन, इस वन को ऐड करेंगे हम फोर के साथ, one plus four, one plus four होता है फाइव, और ये फाइव लिखा जाएगा यहाँ। फिर अगली डिजिट में एक अन्वेन लगाएंगे, ये बन जाएगा seven minus one, seven minus one होगा सिक्स, सिक्स में से सिक्स माइनस वन आंसर आएगा ज़ीरो। फोर्थ क्वेश्चन है three forty two minus one hundred forty three, ऊपर वाली डिजिट छोटी नीचे वाली बड़ी है तो हम थ्री का परम मित्र लेंगे, थ्री का परम मित्र होता है सेवन, ये जो सेवन इसको ऊपर वाले नंबर में ऐड कर देंगे, seven plus two, seven plus two क्या हो जाएगा नाइन, ये नाइन लिखा जाएगा यहाँ। अगले डिजिट में हम यहाँ क्या करेंगे, एक अन्वेन का साइन बनाएंगे। अब ये फोर नहीं है, four minus one three count होगा, ठीक है, तो थ्री में से फोर सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, तो हम फिर से वही मेथड यूज़ करेंगे परम मित्र वाला। इस फोर का परम मित्र क्या हो जाएगा सिक्स, ठीक है, इस सिक्स को हम ऐड करेंगे ऊपर वाले नंबर में, ऊपर नंबर क्या है फोर नहीं है, अभी अभी हमने क्या बताया था फोर नहीं है थ्री है, तो इस सिक्स में थ्री ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा नाइन, यहाँ लिखा जाएगा नाइन। और अगले डिजिट में, क्योंकि यहाँ परम मित्र डिजिट, परम मित्र मेथड काम में लिया था, तो अगले डिजिट में यहाँ थ्री के नीचे एक डॉट लगाएंगे, एक अन्वेन, और थ्री के नीचे एक अन्वेन का मतलब ये क्या बन जाएगा, अब टू बन जाएगा।
तो यहाँ लिखा जाएगा टू, थ्री के नीचे डॉट है, एक अन्वेन मतलब ये टू है, टू में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर आएगा वन और ये वन लिखा जाएगा यहाँ। इसका आंसर आएगा वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। इसको दूसरे कलर में अच्छे लिखते हैं, one nine nine. Fifth question है, फोर छोटा है, सेवन बड़ा है, सेवन का परम मित्र। अब मैंने ज़्यादा लिखूंगा नहीं, आपको अब खुद से ऐसे समझना होगा कि क्या चल रहा है क्वेश्चन में, क्योंकि पीछे चार क्वेश्चन हम समझ सके हैं और बस हम एग्जाम्पल एग्जाम्पल करने हैं, नो एग्जाम्पल इसमें। तो सेवन का परम मित्र कौन होता है? थ्री। थ्री को किस में ऐड करेंगे? ऊपर नंबर में। थ्री प्लस फोर कितना हो गया? सेवन। ये सेवन लिखा जाएगा यहाँ। परम मित्र लिया था काम में इसलिए यहाँ लगेगा एक अन्वेन। अब ये टू की जगह काउंट होगा वन, वन में से सिक्स सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, ऊपर नंबर छोटा है तो सिक्स का परम मित्र, सिक्स का परम मित्र होता है फोर। इस फोर को ऐड कर देंगे ऊपर नंबर में, ऊपर नंबर क्या है? टू एक अन्वेन, टू एक अन्वेन का मतलब वन, फोर में वन ऐड किया तो आंसर है फाइव, ये फाइव लिखा जाएगा यहाँ। परम मित्र काम में लिया था इसलिए फाइव के नीचे डॉट लगेगा। एक अन्वेन, एक अन्वेन का मतलब ये भी है फोर, फोर में से टू माइनस करेंगे टू। देखो सारे क्वेश्चन बहुत ईजी ईजी हैं, अच्छे से समझोगे पहले दूसरे तीसरे क्वेश्चन में तो आप यहाँ भी आके आके फास्ट कर लोगे आप ही। देखो फाइव में से सिक्स सब्ट्रैक्ट नहीं होता तो यहाँ क्या करेंगे, सिक्स का परम मित्र, सिक्स का परम मित्र होता है फोर, इस फोर में ऐड करेंगे हम ये वाला फाइव, तो फाइव प्लस फोर हो जाएगा हमारा नाइन, नाइन लिखा जाएगा यहाँ। परम मित्र काम में लिया था इसलिए फोर के नीचे एक अन्वेन, अब ये फोर एक नीचे, फोर के नीचे एक अन्वेन का मतलब ये बनेगा थ्री, थ्री में से सेवन माइनस नहीं होगा, सेवन का परम मित्र कौन हुआ थ्री, इस थ्री को ऐड कर देंगे ऊपर नंबर में, ऊपर क्या है इसके थ्री, तो थ्री प्लस थ्री क्या हो जाएगा सिक्स, और वो कहाँ लिखा जाएगा यहाँ। अगले डिजिट में यहाँ एक अन्वेन लग जाएगा क्योंकि यहाँ परम मित्र कहाँ में लिया था, नाइन के नीचे डॉट है, इसका मतलब ये बन जाएगा एट, एट में से एट सब्ट्रैक्ट करेंगे आंसर आएगा जीरो। सेवन क्वेश्चन है, four one six two minus two five three six, two number छोटा है सिक्स से इसलिए हम क्या करेंगे बेस्ट फ्रेंड लगाएंगे सिक्स का, सिक्स का बेस्ट फ्रेंड है फोर, इस फोर को ऐड कर देंगे इस टू में, फोर प्लस टू कितना हो गया सिक्स। जिसको वीडियो थोड़ा फास्ट लग रहा है वो धीरे धीरे देखना, रोक के देख लेना, समझ कर दोबारा पीछे करके देख लेना, ठीक है। इसलिए तो वीडियो होते हैं कि आप पीछे दोबारा समझ सकते हो। ओके, यहाँ पर मित्र काम में लिया तो अगले डिजिट में सिक्स के नीचे लग जाएगा एक अन्वेन। अब ये सिक्स के नीचे एक अन्वेन का मतलब ये फाइव है, फाइव में से थ्री सब्ट्रैक्ट हो सकता है तो क्या बन जाएगा ये टू। अब फिर यहाँ दिक्कत आई, ये नंबर छोटा है ये बड़ा है। देखो यहाँ हमने परम मित्र काम में नहीं लिया इसलिए एक के नीचे डॉट नहीं लगेगा, अब ये बात याद रखना, एक के नीचे डॉट नहीं है। वन में से फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे, छोटा पड़ रहा है तो जो हम यहाँ करते थे अब हमें यहाँ भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो फाइव का परम मित्र कौन हो गया फाइव, इस फाइव को किस में ऐड करेंगे ऊपर वाले नंबर में, फाइव प्लस वन क्या हो जाएगा सिक्स। यहाँ पर मित्र काम में लिया इसलिए पीछे वाले डिजिट के यहाँ एक अन्वेन का साइन लगेगा। अब ये फोर के नीचे एक अन्वेन मतलब ये थ्री है, थ्री में से टू सब्ट्रैक्ट हुआ तो थ्री माइनस टू वन आ जाएगा।
एट्थ क्वेश्चन है seven two six four minus three eight nine seven. Four four में से सेवन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, सेवन का परम मित्र हो जाएगा थ्री थ्री में ऐड करेंगे ऊपर number four, three plus four होता है सेवन। यहाँ परम मित्र काम में लिया था तो पीछे वाले डिजिट में यहाँ ऊपर एक अन्वयन का साइन लग जाएगा। सिक्स के नीचे एक अन्वयन का मतलब ये फाइव है। ऊपर नंबर छोटा नीचा नंबर बड़ा तो हम क्या करते हैं, नाइन का परम मित्र लेंगे। नाइन का परम मित्र क्या होता है, वन होता है। इस वन को ऐड कर देंगे इसके ऊपर नंबर में यानी फाइव में। इसके ऊपर देखो नंबर फाइव है, वन प्लस फाइव कितना हो गया, सिक्स। हमने यहाँ परम मित्र काम में लिया तो पीछे वाले डिजिट में यहाँ ऊपर लग जाएगा एक अन्वयन का साइन। टू के नीचे एक अन्वयन का साइन लगा मतलब ये वन है। एक बार पीछे की चीज़ मिटा दूँ मैं, ये वन है। वन में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो एट का परम मित्र देखेंगे, एट का परम मित्र होता है टू, इस टू को ऐड करेंगे ऊपर नंबर में, ऊपर नंबर है वन, तो टू प्लस वन कितना हो गया, थ्री। फिर नेक्स्ट डिजिट में हमने यहाँ परम मित्र काम मिलिया तो सेवन के नीचे एक अधिक एक अन्वयन का साइन लग जाएगा। सेवन के नीचे एक अन्वयन का साइन का मतलब ये है सिक्स, सिक्स में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे आंसर आएगा थ्री। और अभी नाइन्थ क्वेश्चन लास्ट बचा है, one two four five minus nine seven eight. आप क्या काम करो कि यहाँ पहले एक ज़ीरो लगा लो, हमें काम आ जाए क्या पता। अब फाइव और एट ऊपर छोटा है नीचे बड़ा है तो एट का परम मित्र कौन हुआ, टू, टू में ऐड करेंगे ऊपर number, two plus five seven, five plus two seven. फिर परम मित्र काम में लिया इसलिए पीछे वाले डिजिट के यहाँ लगेगा एक अन्वयन का साइन। अब ये फोर के नीचे एक अन्वयन का मतलब क्या होता है, फोर के नीचे एक अन्वयन का मतलब ये थ्री है, ठीक है। तो थ्री में से सेवन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो हम सेवन का परम मित्र देखेंगे, सेवन का परम मित्र होता है थ्री, इस थ्री को इस थ्री को ऐड कर देंगे ऊपर वाले थ्री में, ऊपर वाले थ्री में ऐड किया तो क्या बन जाएगा सिक्स, यहाँ लिखा जाए सिक्स। यहाँ परम मित्र काम में लिया तो टू के नीचे एक अन्वयन का साइन लगेगा, टू के नीचे एक अन्वयन का मतलब ये वन है। ये लास्ट क्वेश्चन इसलिए सबसे लंबा क्वेश्चन यही है क्योंकि इसमें बार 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 साइन लग रहा है। अब ये वन है, वन में से नाइन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो नाइन का परम मित्र लेंगे, नाइन का परम मित्र होता है वन, इस वन में हम ऐड कर देंगे ऊपर नंबर वाला वन जो कि ये रहा, वन प्लस वन क्या हो जाएगा टू। अब यहाँ परम मित्र काम मिला तो पीछे वाले डिजिट के यहाँ क्या लग जाएगा एक अन्वयन का साइन, वन में से वन सब्ट्रैक्ट किया मतलब जीरो और जीरो माइनस जीरो आंसर आएगा जीरो। ये थे आपके एकान्वयन मेथड से सब्ट्रैक्शन। अब हम करेंगे एकाधिकेन मेथड से सब्ट्रैक्शन। एकाधिकेन मेथड भी ईजी है, हार्ड नहीं है। देखें कैसे होता है। एकाधिकेन में मेथड में आपको नीचे वाले डिजिट के ऊपर डॉट लगाना है, ठीक है। इस प्रोसेस सारा सेम रहेगा। टू में से जीरो सब्ट्रैक्ट नहीं होता तो हम क्या करेंगे, टू का परम मित्र, टू का परम मित्र कौन होता है एट, एट में ऊपर नंबर ऐड कर देंगे जीरो, एट प्लस जीरो क्या आएगा एट। कैसे आया, टू का परम मित्र एट, एट में ऊपर नंबर ऐड किया zero, eight plus zero eight. यहाँ परम मित्र काम मिला था इसलिए इसके पीछे वाले डिजिट में यहाँ लग जाएगा एकाधिकेन। अभी एकाधिकेन का मतलब थ्री की जगह ये फोर काउंट होगा, जीरो में से फोर सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो इस फोर का परम मित्र लेंगे, फोर का परम मित्र क्या होता है सिक्स होता है, इस सिक्स को ऐड कर देंगे ऊपर वाले नंबर में, सिक्स प्लस जीरो सिक्स रह जाएगा। फिर नेक्स्ट डिजिट में देखो यहाँ परम मित्र का साइन लगाया था इसलिए यहाँ क्या लगेगा एकाधिकेन का साइन। अब ये वन के ऊपर एकाधिकेन का मतलब क्या हो जाएगा टू, तो टू में से टू सब्ट्रैक्ट करेंगे आंसर आएगा जीरो। सेकंड क्वेश्चन है five hundred minus three hundred nine, सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, मैं दोबारा से सारी बातें नहीं बताऊंगा, जल्दी जल्दी करूंगा। ज़ीरो में से नाइन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, इसलिए नाइन का परम मित्र होगा वन, इस वन को इस ज़ीरो में ऐड कर देंगे, आंसर आएगा वन। परम मित्र काम में लिया था इसलिए इसके पीछे वाले नंबर के यहाँ लगेगा एकाधिकेन का साइन। अभी जीरो की जगह काउंट होगा वन, जीरो में से वन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो इस वन का परम मित्र लेंगे हम, वन का परम मित्र होता नाइन, इस नाइन को ऐड कर देंगे ऊपर नंबर जीरो में, nine, nine plus zero is equal to nine. Next हमने यहाँ परम मित्र काम में लिया इसलिए थ्री के ऊपर लग जाएगा एकाधिकेन, five minus sorry five minus three के ऊपर एकाधिकेन मतलब फोर, फाइव माइनस फोर का आंसर आएगा वन। थर्ड क्वेश्चन है eight hundred five minus six hundred eight, eight का परम मित्र लेंगे टू, क्यों ले रहे हैं परम मित्र, क्योंकि ऊपर नंबर छोटा है, एट का परम मित्र टू, उस टू में ऐड कर देंगे ऊपर नंबर फाइव को यानी सेवन। अब यहाँ एकाधिकेन, यहाँ पीछे एकाधिकेन का साइन लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ परम मित्र काम में लिया था, तो ये बन जाएगा वन, जीरो में से वन सब्ट्रैक्ट नहीं हुआ तो इस वन का, इस वन का परम मित्र क्या हो जाएगा नाइन, और इस नाइन में हम क्या ऐड कर देंगे ऊपर number zero, nine plus zero nine. Next question में यहाँ एकाधिकेन का साइन लग जाएगा क्योंकि परम मित्र काम मिल लिया था। अभी सिक्स की जगह क्या काउंट होगा सेवन, एट में से सेवन सब्ट्रैक्ट किया तो क्या आंसर आएगा वन। फोर्थ क्वेश्चन है one thousand seven hundred minus nine hundred seventy three, method है एकाधिकेन, तो थ्री का यहाँ बेस्ट फ्रेंड लेंगे सेवन, सेवन में ऐड करेंगे ज़ीरो तो ये बन जाएगा सेवन। फिर पीछे वाले नंबर में लगेगा एकाधिकेन, ये बन जाएगा सेवन के ऊपर एकाधिकेन का मतलब एट, ऊपर नंबर छोटा है तो एट का परम मित्र होगा टू, इस टू को ऐड कर देंगे ऊपर वाले नंबर में, two plus zero is equal to two, परम मित्र काम में लिया इसलिए यहाँ लग जाएगा एकाधिकेन का साइन, ये बन जाएगा टेन, सेवन में से टेन माइनस नहीं होगा तो टेन का परम मित्र लेंगे ज़ीरो, और ज़ीरो को ऐड किस में कर देंगे ऊपर नंबर सेवन में, तो सेवन प्लस ज़ीरो क्या आएगा सेवन। अब पीछे यहाँ हमें एक डॉट लगा लेना चाहिए, जीरो सॉरी जीरो लगा लेना चाहिए, और यहाँ एकाधिकेन का साइन लग जाएगा जीरो के ऊपर क्योंकि परम मित्र काम में लिया था इसलिए पीछे वाले डिजिट में एकाधिकेन लगेगा। अब ये है zero plus one one, one में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे आंसर आएगा ज़ीरो। फिफ्थ क्वेश्चन है eight thousand three hundred five minus five thousand two hundred eighty one, यहाँ फाइव में से वन सब्ट्रैक्ट हो रहा है तो फोर लिखो, जीरो में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं होता तो एट का परम मित्र, एट का परम मित्र होता है टू, इस टू को ऐड करेंगे ऊपर नंबर जीरो में यानी टू। यहाँ परम मित्र काम मिली है इसलिए पिछला डिजिट के यहाँ ऊपर क्या लगेगा एकाधिकेन, टू के ऊपर एकाधिकेन का मतलब क्या होता है थ्री, और थ्री में से थ्री सब्ट्रैक्ट हो सकता है, इस थ्री में से ये थ्री सब्ट्रैक्ट होगा तो आंसर आएगा जीरो, और एट में से फाइव सब्ट्रैक्ट होगा आंसर आएगा थ्री। फिफ्थ वाला क्वेश्चन तो बहुत ईजी था। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन देखो, जिनके लास्ट में टेन आ रहे हैं ना, मतलब जीरो आ रहे हैं जिनके लास्ट में, वो क्वेश्चन भी ईजी होते हैं। सिक्स का परम मित्र फोर, फोर में जीरो ऐड किया फोर, यहाँ लगेगा एकाधिकेन, ये बन गया थ्री के ऊपर डॉट का मतलब फोर, फोर का परम मित्र हो गया सिक्स, सिक्स का ऐड करेंगे जीरो में आंसर आएगा सिक्स। परम मित्र काम में लिया इसलिए यहाँ लगेगा एकाधिकेन, अभी बन जाएगा एट, सेवन के ऊपर एकाधिकेन का मतलब एट, एट का परम मित्र होता है टू, इस टू को ऐड करेंगे ऊपर वाले नंबर इस वाले में, इस टू को इस वाले नंबर में ऐड करेंगे, ज़ीरो में तो आ जाएगा टू। पीछे वाले मेथड में, पीछे वाले डिजिट में लगेगा एकाधिकेन, ये बन जाएगा थ्री, क्योंकि टू के ऊपर एकाधिकेन का मतलब थ्री होता है। फोर में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर आएगा वन। सेवन क्वेश्चन है, nine thousand seven hundred minus four thousand nine hundred four, ten sorry zero में से फोर सब्ट्रैक्ट नहीं होता तो फोर का परम मित्र लेंगे सिक्स और इस सिक्स को ऐड कर देंगे ऊपर नंबर जीरो में तो आंसर आएगा सिक्स। पीछे वाले नंबर में यहाँ लग जाएगा एकाधिकेन, ये नंबर इससे सब्ट्रैक्ट नहीं होता, ये बन जाएगा वन, तो हम वन का परम मित्र लेंगे नाइन, इस नाइन को ऐड कर देंगे इस जीरो में, नाइन प्लस जीरो नाइन। परम मित्र काम मिल लिया तो यहाँ क्या लग जाएगा एकाधिकेन का साइन, नाइन प्लस वन होता है टेन। अब इसमें से ये सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो टेन का परम मित्र लेंगे जीरो और इस जीरो को ऐड कर देंगे सेवन में, जीरो प्लस सेवन सेवन। परम मित्र काम में लिया इसलिए पीछे वाले डिजिट पे लग जाएगा एकाधिकेन, ये बन जाएगा फाइव, नाइन में से फाइव सब्ट्रैक्ट के आंसर आएगा फोर। लास्ट दो क्वेश्चन और बचे हैं, one thousand minus eight hundred fifty four, digit equal करने के लिए यहाँ पहले जीरो लगा लो। फोर का परम मित्र सिक्स, सिक्स को ऐड करेंगे जीरो में सिक्स, यहाँ लगेगा एक अधिकेन, ये बन गया सिक्स। सिक्स का परम मित्र फोर, इस फोर को ऐड करेंगे जीरो में फोर, एक अधिकेन का साइन लगेगा एट के ऊपर क्योंकि पीछे हमने परम मित्र काम में लिया था, ये बन जाएगा नाइन। तो जीरो में से नाइन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, नाइन का परम मित्र होता है वन, इस वन को ऐड कर देंगे इस जीरो में, वन प्लस जीरो वन, यहाँ परम मित्र काम मिला तो यहाँ लग जाएगा एकाधिकेन, जीरो के ऊपर एकाधिकेन का मतलब वन होता है, इस वन में से ये वन सब्ट्रैक्ट करेंगे आंसर आएगा जीरो। अब लास्ट क्वेश्चन है नाइन थाउजेंड, आपने गौर किया तो सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके लास्ट में जीरो आते होंगे। सिक्स का परम मित्र फोर, फोर में जीरो ऐड किया फोर, यहाँ लगेगा एकाधिकेन, ये बन गया टेन, टेन का परम मित्र जीरो, जीरो में जीरो ऐड किया जीरो, परम मित्र काम में लिया इसलिए यहाँ लगेगा एकाधिकेन, ये बन गया नाइन, नाइन का परम मित्र होता है वन, इस वन में ऐड कर दिया ये जीरो तो बन जाएगा वन, फिर परम मित्र काम मिले ऐसे यहाँ लग जाएगा एकाधिकेन, ये बन जाएगा फोर, थ्री के ऊपर एकाधिकेन का मतलब फोर, नाइन में से फोर सब्ट्रैक्ट किया आंसर आएगा फाइव। तो ये आपके सारे दो एक्सरसाइज के एटीन क्वेश्चन हमने यहाँ सॉल्व कर लिए हैं आज।